नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं 18 ऑफ अप्रैल 2023 के बारे में। 18 अप्रैल 2023 का दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, आज के दिन में कौन सी रेमेडीज आपके लिए काफी ज्यादा मददगार रहेंगी और कैसे आप अपने जीवन की हर परेशानी को दूर कर पाएंगे। साथ ही साथ हम बात करेंगे आज के एंजल नंबर और अफर्मेशन के बारे में। आज का क्या रहेगा गोल्डन विश टाइम और क्या करना है विशेष वास्तु का उपाय जो कि आपकी परेशानियों को दूर करेगा। सारी जानकारी मिलेगी आपको अपने इस वीडियो में, अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले देख लेते हैं कि दिन का ऑरा आखिर कैसा जाने वाला है। देखिए, दिन बहुत ज्यादा अग्रेसिव दिन रहेगा, ये मान के चलिएगा आप। आज के दिन में कह सकते हैं कि गुस्सा आपकी नाक पे बैठा रहेगा और आप सभी काफी ज्यादा अग्रेसिव रह सकते हैं। बहुत जल्दबाजी में काम करने की प्रवृत्ति आपको नुकसान पहुंचा सकती है, परेशान कर सकती है। इस तरह के योग यहां पर क्लियरली दिखाई देते हैं। इस वजह से आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने आप को थोड़ा सा पेशेंस के साथ रिलैक्स रख करके आगे बढ़ने की कोशिश जरूर करिएगा। आज अपने ऑफिस में अपने बॉसेस के साथ, कलीग्स के साथ लड़ाई झगड़े पॉसिबल हैं, तो इस वजह से वहां पर आपको थोड़ा सा ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। आज के दिन में कोशिश करें कि बहुत ज्यादा इन्वॉल्वमेंट किसी के साथ ना रख करके शांति के साथ अपने दिन को निकाल दें तो वो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। छोटी सी बात बड़े आर्ग्यूमेंट में कन्वर्ट हो सकती है, इस वजह से आपको ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। आज के दिन में रिलेशनशिप में भी थोड़ा सा आपको बैलेंस करके चलने की जरूरत है। रिलेशनशिप में भी कहीं ना कहीं आपको परेशानियां आ सकती हैं और टकरार देखने को मिल सकती है। इस तरह के योग बहुत ज्यादा स्ट्रांग दिखाई देते हैं। आप सभी से एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आज के दिन में प्यार और मोहब्बत को अपने आगे रखिएगा और गुस्से को, एटीट्यूड को थोड़ा सा पीछे रखिएगा, ईगो को बिल्कुल भी बीच में ना आने दें। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा, तभी जाकर के आप रात को जब सोए सो रहे होंगे तो महसूस कर पाएंगे कि हाँ, मेरा दिन वाकई में अच्छा चला गया। नहीं तो काफी सारी ऐसे मूवमेंट्स पूरे दिन में देखने को मिलेंगे जिसकी वजह से रात को शायद नींद ना आए और आप काफी ज्यादा परेशान होते हुए दिखाई दें। आज का ये जो दिन रहेगा मंगलवार का, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट दिन जाने वाला है काम के लिहाज से। यहाँ पर मेहनत ज्यादा है और मेहनत के कंपैरिजन में देखा जाए तो रिजल्ट थोड़ा सा कम है। इस वजह से मेहनत से कतराइएगा मत, जितनी ज्यादा मेहनत कर सकते हैं करने की कोशिश करिएगा, वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। किसी भी तरह का अपने आप में आप कह सकते हैं कि, अ, रुकावट आ सकती है, परेशानी आ सकती है, बट अपने आप को डीमोटिवेट मत होने दीजिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा।
आज के दिन में किसी बड़े की सलाह ले ली जाए, किसी बड़े की सलाह मान ली जाए और किसी एडवाइस के साथ काम कर लिया जाए तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। तो कोशिश करिएगा कि अपने से जो भी बड़े हैं, खासकर अपनी माता की अगर आप बात मान लें आज, तो आप किसी बड़ी परेशानी में पड़ने से अपने आप को बचा सकते हैं। आज के दिन में गाड़ी चलाते समय बिल्कुल सावधानी रखिएगा, इस बात का विशेष ध्यान रखें। खासकर शाम का जो समय रहेगा पाँच बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के नौ बजे तक का जो समय रहेगा, इस समय में अगर आप सभी ड्राइव करते हैं कहीं पर भी तो बहुत ज़्यादा सावधानी आप सभी को रखनी है। वैसे आज के दिन में लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना है तो अवॉइड कर लीजिएगा, ज़्यादा ट्रैवल ना करें। कोशिश करिए कि जितना अवॉइड करके चलेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। कौन कौन सी रेमेडीज आपको करनी है जो कि आपके लिए काफी ज्यादा अच्छी रहेगी। अगर किसी विशेष कार्य के लिए बाहर जाते हैं तो आज के दिन में थोड़ा सा डार्क कलर और थोड़ा सा अट्रैक्टिव कलर पहन के जाइएगा, वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छे रहेंगे। पर्पल कलर ले सकते हैं आप, रेड कलर ले सकते हैं आप, आप मैरून कलर ले सकते हैं और ब्लू कलर आप ले सकते हैं, वो भी आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा आप सभी कोशिश करिएगा कि शहद खा करके बाहर निकलें, शहद या मुंह मीठा करके बाहर निकलें थोड़ा सा, तो वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में जीवन में कई सारी परेशानियां हैं, कई सारी दिक्कतें हैं, आप सभी उनसे छुटकारा पाना चाहते हैं। आपके कोई दुश्मन है जिसकी वजह से आपको परेशानी हो रही है, आपके कोई बहुत ज़्यादा कर्ज हैं अगर आपके ऊपर और लोग आपको परेशान कर रहे हैं, या फिर किसी भी तरह से किसी इस तरह की परेशानी जिसमें किसी थर्ड पर्सन का इन्वॉल्वमेंट है और आपका काम अटक रहा है, आपका काम नहीं बन रहा, तो आज ये एक छोटा सा उपाय आपके लिए काफी ज्यादा कारगर रहने वाला है। आप सभी को क्या करना है नोट कर लीजिएगा प्लीज। आप सभी को एक लाल मिर्च लेनी है। अगर लाल मिर्च साबुत है तो तो बहुत अच्छी बात है, अगर साबुत नहीं है तो लाल मिर्च आप बारीक पाउडर भी ले सकते हैं, बट साबुत अगर जितना होगा उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप सभी को क्या करना है, एक लाल मिर्च ले लीजिएगा और अपने ऊपर से, अपने सर के ऊपर से तीन बार घुमाइएगा, क्लॉकवाइज घुमाना है आप सभी को, इस बात का ध्यान रखिएगा। और जिस वजह से परेशान हैं, जिस वजह से आप परेशान हैं या फिर कोई व्यक्ति आपको परेशान कर रहा है, तो आप सभी को क्या करना है, अपने सर से तीन बार साबुत लाल मिर्च को या फिर पाउडर को लेकर के घुमा करके आप सभी एक पानी का बाउल अपने पास में रखिएगा और उसको अगर साबुत है तो तोड़ कर उस पानी के बाउल में टुकड़े कर करके डाल दीजिएगा और अपनी परेशानी बोल दीजिएगा, या किसी व्यक्ति से परेशान है तो बोल दीजिएगा, या फिर कर्ज से परेशान है तो पैसों की दिक्कत, पैसों की परेशानी बोल दीजिएगा। जो भी प्रॉब्लम, जो भी समस्याएं आपके जीवन में चल रही है वो आप बोल करके उसके बाद उस बाउल के पानी को आप थोड़ा सा दूर कहीं फेंक करके आ जाइएगा, वो आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। उसे फ्लश भी कर सकते हैं आप, इस बात का ध्यान रखिएगा। और मेक श्योर कि वो पानी आपको बार बार, मतलब पानी से आप कोई पानी पी ना ले, पानी किसी से टकरा ना जाए, पानी जमीन पर ना गिर जाए, इस बात का आप सभी को विशेष ध्यान रखना है।
तो जैसे ही काम हो आप तुरंत उस पानी को फेंक करके आ जाइएगा, पानी घर के अंदर कहीं ना गिरे, इस बात का ध्यान रखिएगा। और वो पानी किसी और को ना दे करके खुद ही उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज लीजिएगा। आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का जो एंजल नंबर है यह आपका है 1056। बहुत इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत पॉजिटिव नंबर है और आज का ये नंबर आपको कहीं ना कहीं खुश करने के लिए, आपको मन को प्रसन्न करने के लिए काफी ज्यादा मददगार रहेगा। और आज के इस एंजल नंबर से आप सभी अपने आप को और ज्यादा रिलैक्स महसूस करते हुए नजर आएंगे। आज का अफर्मेशन भी आप सभी के लिए काफी ज्यादा अच्छा है। आप सभी को क्या करना है, इस अफर्मेशन का इस्तेमाल करना है जब आप बहुत ज्यादा दुखी हैं, बहुत ज्यादा अपसेट हैं और या फिर जो उपाय मिर्ची वाला कर रहे हैं उसके तुरंत बाद आप इस अफर्मेशन को रिकॉल कर लीजिएगा। अफर्मेशन है एट this present moment, मतलब कि जिस समय पे आप ये काम कर रहे हैं, at this present moment I am choosing to place my stress in a box and let it go. मतलब कि मैं अपनी परेशानियों को, अपने दुखों को एक बॉक्स में बंद करके उसे जाने दे रहा हूं, ये आपको बोलना है। और डेफिनेटली जिस तरह से आप इस अफर्मेशन का इस्तेमाल करेंगे उसी तरह से आपके जीवन से परेशानियां दूर हो जाएंगी और आप सभी अपने आप को काफी ज्यादा रिलैक्स महसूस करेंगे। तो आप सबको क्या बोलना है, मैं एक बार फिर से नोट कर रहा हूं, नोट कर लीजिएगा please. At this present moment, I am choosing to place my stress in a box and let it go. ये आपको बोलना है। उम्मीद करूंगा कि यह अफर्मेशन आपके लिए काफी शानदार रहेगा। आज के दिन में कौन सी राशि, कौन से नंबर और कौन से अल्फाबेट के लिए दिन अच्छा रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज। राशियों में अगर हम बात करें तो मेष राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, वृश्चिक राशि और कुंभ राशि के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा है। नंबर्स में बात कर लें तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर पांच, नंबर छह और नंबर नौ के लिए काफी शानदार समय है। अल्फाबेट्स में देख लिया जाए यहां पर तो अल्फाबेट्स में A, C, D, H, J, M, N, O, X और जेड आप सभी के लिए आज का ये दिन काफी शानदार जाता हुआ दिखाई देता है। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के बर्थडेज के लिए। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी विशेष महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए कहीं ना कहीं स्ट्रगल लेकर के आ रहा है, बहुत ज़्यादा मेहनत लेकर के आ रहा है। इस वजह से आप सभी को आने वाले साल में कई सारी मेहनत करने की ज़रूरत है। मेक श्योर कि आप सभी पूरी तरह से हार्डवर्क करते हुए नजर आएं और डीमोटिवेट बिल्कुल भी ना हो। अगर आप एग्जाम्स दे रहे हैं, सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, जॉब सर्च कर रहे हैं या बिजनेस करना चाहते हैं, हर एक चीज में मेहनत बहुत ज्यादा रहेगी, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। बाहर अगर कहीं जाते हैं, विदेश यात्राओं पर जाते हैं या विदेश रहने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़ी सी सावधानी रखिएगा ताकि आपको किसी भी तरह की परेशानी ना देखने को मिले। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर गोल्डन विश टाइम के बारे में। आज का गोल्डन विश टाइम जो रहेगा ये रहेगा आपका दोपहर का समय एक बजकर पंद्रह मिनट से लेकर के तीन बजे तक तक का समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय है। इस समय में अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर आज के विशेष वास्तु के उपाय के बारे में, जो करेगा आपकी परेशानियों को दूर और आपको देगा एक और नया रास्ता। देखिए, मेंटल स्ट्रेस, घर में तनाव, घर में परेशानियां बहुत ज़्यादा हैं, तो आज ये वास्तु का उपाय आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा कारगर रहेगा। अपने मेंटल स्ट्रेस से अपने आप को बचाने के लिए और घर के तनाव से मुक्त होने के लिए आप सभी को क्या करना है, जब भी किचन में खाना बन रहा हो, खाना बनने के पश्चात, खाना बनने के बिल्कुल बाद में आप सभी को क्या लेना है, एक लौंग लेना है और लौंग लेकर के उसको पूरी तरह से गर्म करना है या पूरी तरह से जलाना है। साथ ही साथ आप क्या करेंगे, आप एक पेपर लेंगे छोटा सा और पेपर को भी जला दीजिएगा और उसके बाद पेपर और लौंग की जो राख बनेगी उस राख को एक पानी के बर्तन में मिक्स कर दीजिएगा और उस पर जल डाल दीजिएगा। लाइक एक छोटा सा बकेट ले लीजिएगा, उसमें वो राख मिला करके आधा उसको पानी से भर दीजिएगा और उसके बाद उस पानी से आप क्या करेंगे, अपने गैस के स्टैंड की, गैस के स्लैब की सफाई करिएगा और रसोई के फर्श पर उससे पोछा लगाइएगा। ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा और कारगर उपाय रहेगा। ये उपाय आपके घर की परेशानियों को दूर करेगा, आपके मेंटल स्ट्रेस को दूर करेगा और घर के सभी सदस्यों के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। करके देखिएगा, बहुत पावरफुल उपाय है और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इससे आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिला। उम्मीद करता हूं कि दिन शानदार जाएगा और इसी तरह से आप अपने आप को स्वस्थ रखते हुए नजर आएंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद, मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।